प्रशंसा का चक्कर। मुझे बहुत सी चीज़ें पसंद हैं। कहें तो कुछ के नाम बताऊँ। गुलाब का इत्र, जूही की माला, रेशम का कुर्ता, खोए की बर्फ़ी, दही की गुजिया, असली घी की जलेबी और मगही पान। मुझे अपनी पुस्तकें भी कम प्रिय नहीं, लेकिन पुस्तकों से प्यार है। इसका अर्थ यह भी नहीं कि मैं संसारी नहीं। बीवी, बच्चे, घर बार सभी तो मुझे प्यारे हैं, फिर भी एक वस्तु ऐसी बच जाती है जिसकी इन सब चीज़ों से कोई तुलना नहीं। ये है अपनी मामूली सी प्रशंसा। बस यही एक चीज़ ऐसी है जिसे सुनने के लिए मैं क्या नहीं कर सकता। ना दीजिए, लेकिन कृपा करके दिल खोल कर झूठी ही सही मेरी प्रशंसा करते जाइए। मैं आपकी जूतियों का गुलाम हूँ। उस हालत में मुझ जैसा बेदाम नौकर आप कहीं खोजने पर भी ना पाइएगा। पचासी के ऊपर की उम्र हो गई। सैकड़ों ही दोस्त बने, लेकिन टिके वही जो मेरी प्रशंसा करते रहे। जिसने खरी कही, मैंने उससे अपनी राह गही। क्या बताऊँ, जानता सब हूँ, मगर इस मामले में मानता किसी की नहीं। खरी बात कह सबसे सकता हूँ, लेकिन खरी बात सुनकर मुझे प्रसन्नता हरगिज नहीं होती। असर मुझ पर मीठी बातों का ही होता है। इसे लाचारी कहिए, कमज़ोरी कहिए, चाहे तो बुराई भी कह लीजिए। हिंदुस्तान में सोने का बड़ा मोल है। लड़ाई समाप्त हुए एक जमाना हो गया, मगर इसके मोल गिरते नहीं। प्लेटिनम का मूल्य सोने से भी अधिक है। रत्न जवाहरातों के क्या कहने, लेकिन मेरी दृष्टि में इन सब का मूल्य प्रशंसा के दो मीठे शब्दों के मुकाबले तीन कौड़ी का भी नहीं। इसीलिए मैं प्रशंसा के मूल्य को अच्छी तरह जानता हूँ। क्यों न जानूं, सरकारें भी तो प्रशंसकों के बल पर चलती हैं। सरकार क्या, भगवान को भी अगर प्रशंसकों का टोटा पड़ जाए तो उसकी भी बधिया बैठ जाए। लोगों को तरह तरह के लालच देकर वह उनसे अपनी प्रशंसा के गीत गवाया करता है। कवियों के साथ भी यही है। कवि लोग अन्न जल पर थोड़े ही जाते हैं। ये तो प्रशंसा के पादप हैं। मिलती रहेगी तो खिलते रहेंगे, नहीं तो कुमलाते क्या देर लगती है। इसीलिए उस दिन रेल में जब मुझे मेरी रचनाओं के एक प्रशंसक अनायास मिल गए तो खुशी का ठिकाना न रहा। हम लोग उस दिन गाजियाबाद से दिल्ली लौट रहे थे। गाड़ी में जो साहित्य चर्चा चली तो बात बात में एक महोदय मेरा नाम जान गए। वे स्वयं मेरे पास खिसक आए, कहने लगे।
धन्य भाग। वर्षों से आपका नाम पढ़ते सुनते थे। बड़ी तमन्ना थी आपके दर्शनों की। क्या कमाल लिखते हैं आप। आपकी रचनाओं को तो हमने अखबारों से काट काट कर एक रजिस्टर में चिपका रखा है। आपकी पुस्तकों के भी सभी संस्करण हमारे पास हैं। हमारी पत्नी तो आपकी रचनाओं के पीछे समझिए जैसे पागल हैं। और तो और, मेरी छोटी मुन्नी को भी आपकी कई कविताएँ कंठस्थ हैं। शब्द क्या थे? मानो बूंद बूंद में अमृत भर रहा था। यात्रा की सारी थकान, डब्बे की ठेल पेल और साहित्य चर्चा से उत्पन्न उसम जैसे सब शीतल, तरल और क्या कहूँ, रसमय हो चला। मेरे मन की बंद कली जैसे खट करके खिल उठी। बगल में बैठे अपने मित्रों की ओर जरा तन कर देखा और महसूस किया कि उन पर ही नहीं, उन अनजाने मित्र की बातों का असर सारे डब्बे पर अनुकूल पड़ा है। कुछ सेकंड में ही मैं उस डब्बे का एक महत्वपूर्ण व्यक्ति बन गया। अपनी प्रशंसा सुनकर, क्योंकि सज्जन पुरुष संकोच करने लगते हैं, मैंने भी वही किया। मैं विनयी हो आया। कहने लगा, जी मैं क्या कहूँ? यूँ ही कुछ लिख विख लेता हूँ। आप जैसे गुणी को कुछ पसंद आ जाए, मेरे लिए यही बहुत बड़ी बात है। विनय बहुत बड़ी बात है। विनय बड़ों को ही शोभा देती है। अनजान मित्र कहने लगे, ज्ञानी ही सहनशील होते हैं। शिष्टता ओछों के बाटे नहीं आती। ओछे बर्तन में पानी छलकता है। मैं हिंदुस्तान के अनेक साहित्यकारों और कलाकारों से परिचित हूँ। मुँह देखी नहीं कहता। राम राम, उनमें यह बात कहाँ? आपको तो देखकर ऐसा लगता है जैसे परिवार के ही आदमी हैं। बातों का यह सिलसिला अभी और लंबा चलता, मगर गाड़ी शाहदरा स्टेशन पार कर यमुना के पुल पर आ गई थी। दिल्ली जंक्शन आने वाला था। बातों बातों में पता चला कि मेरे मेहरबान दोस्त कोलकाता में अपना कोई बड़ा व्यापार चलाते हैं। दो दिन के लिए किसी काम से राजधानी आए हैं। वे जिस होटल में ठहरने वाले थे, उन्होंने उसका पता भी बताया और आग्रह किया कि मैं उनके यहाँ कम से कम एक बार चाय पीकर तो उन्हें अवश्य कृतार्थ करूँ। दिल्ली में बसे चालीस वर्ष से ऊपर हो गए, लेकिन अभी भी दिल्ली मुझसे कुछ दूर ही बनी हुई है। पुरखे कह गए हैं कि दिल्ली में आदमी को जरा सोच समझकर चलना चाहिए। यहाँ लोगों से व्यवहार करते समय उन्हें बीस बार परखना चाहिए। इसीलिए कोई लाख कहे, मैं किसी को अपना घर नहीं दिखाता। मित्र लोग मेरी इस आदत से भली भांति परिचित हैं। कुछ अपनी आदत, कुछ पत्नी के अद्वैत स्वभाव और कुछ अल्प बचत योजना का असर कि मित्रों के उलाहने और अमित्रों के ताने कभी मुझ पर असर नहीं करते। लेकिन इस बार की बात दूसरी थी, क्योंकि श्रीमती जी मैं के पधारी हुई थी और अभी महीने की सिर्फ़ तीसरी ही तारीख थी। आपसे क्या छिपाऊं?
सबसे बड़ी बात यह है कि उन गुण ग्राहक मित्र की बातों से अभी मेरी पूरी तसल्ली नहीं हुई थी। परिणाम यह है कि एक गलत कदम उठ गया। वैसे ऐसे मामलों में भी मैं उचित अनुचित का जरा कम ख्याल रखता हूँ, लेकिन न जाने क्या हुआ कि उनके मुख से अपनी शराफत का गुणगान सुनकर मुझे यह उचित नहीं लगा कि अपने शहर में आए हुए एक दुर्लभ पारखी को अपने घर ना बुलाकर खुद उनके किराए के होटल में चलकर चाय पीने की धृष्टता की जाए। अगर मैं जल्दी में ना होता या मुझे एक बार भी अपनी बात पर फिर से विचार करने का अवसर मिल जाता तो मैं कदापि वैसा न करता। लेकिन गाड़ी स्टेशन पर ठहर गई थी और लोगों के उतरने चढ़ने की रेल पेल फिर से शुरू हो गई थी। इस हड़बड़ी में मैं फंस गया और क्या बताऊँ, जो अब तक कभी न किया था, वह कर ही डाला। यानी मैंने उन महाशय को अपने घर का पता बता दिया। बड़े तपाक से मैंने कहा, भला यह भी कोई बात हुई, आप हमारे शहर में आए और उल्टे हम आपके मेहमान बने। लाख दिल्ली अब पुरानी नहीं रही, लेकिन ऐसा भी क्या हुआ? आपको मेरा घर पवित्र करना ही पड़ेगा। थोड़े शिष्टाचार के बाद उन्होंने मेरा निमंत्रण स्वीकार कर लिया। दूसरे दिन मैंने उनके स्वागत की तैयारी की। पत्नी थी नहीं, नौकर घर में हम लोग खुद ही होते हैं, इसलिए उस दिन मैं सुबह तड़के ही उठ बैठा। सारा घर साफ़ करके आईने की माफिक चमका दिया, चीज़ों को करीने से जमाया, बाज़ार से कुछ नमकीन, कुछ मीठा, कुछ फल लाकर रख छोड़े। पास के होटल वाले से कह आया कि ठीक चार बजे किसी को भेजकर चाय के लिए पुछवा ले। मित्र घड़ी के टाइम पर टैक्सी से उतरे। टैक्सी का बिल चुकाने लगा तो उन्होंने हाथ पकड़ लिया। घर में घुसते ही उन्होंने बच्चों के बारे में पूछा। यह बताने पर कि वे सब तो ननिहाल गए हैं, एक सदगृहस्थ की भांति उन्हें बड़ी निराशा हुई। सूने घर में हम लोग मेजों पर पैर फैलाकर जम गए। हमें डर भी किसका था, न घर में पत्नी का, न बाहर सरकार का। मेरे मित्र की जानकारी अद्भुत थी। वे हर साहित्यिक की पुस्तक के बारे में ही नहीं, उनकी आदतों, पसंदों और कपड़ों के बारे में भी पक्का पता रखते थे। सात घंटे जैसे सात मिनटों में समाप्त हो गए। काफ़ी दूर तक उन्हें छोड़ने गया। लौटा तो लगा कि मेरा मन भी कहीं बाहर ही छूट गया है। रात को बड़ी देर तक नींद नहीं आई। पड़ा पड़ा सोचता रहा कि लोग लाख ईर्ष्या करें, मेरी कला को, साधना को समझने वाले अब पैदा होने लगे हैं। मेरे महान बनने में अब देर नहीं। दूसरे दिन काफ़ी देर गए आँख खुली।
रात की प्रशंसा का खुमार अभी पूरा पूरा नहीं उतरा था। मैंने आईने में गौर से झाँक कर बाल जरा सीधे किए। कमीज डालकर बाहर चाय पीने निकला तो याद आया, जेब खाली है। सोचा कुछ पैसे लेता चलूँ। कल की चाय का बिल भी चुकाना है। मेज की दराज खोली तो सन रह गया। वह अस्त व्यस्त पड़ी थी। मनी बैग गायब था। दौड़कर दरवाजे पर गया तो देखा ताला कुंडी सब अंदर से ठीक तरह से बंद थे। जीना खिड़की सब सही सलामत थे। रात को सोने के बाद कोई आया नहीं। तब बटुआ कहाँ गया? मेरी आँखों के सामने से प्रशंसा का पर्दा खर से खिसक गया। एक एक करके मुझे कल शाम की सारी घटनाएँ याद आने लगी। प्रशंसा मुझे काफ़ी महँगी पड़ी थी। मेरे मेहरबान मित्र महीने भर का पूरा वेतन अपनी प्रशंसाओं के परिश्रमिक में वसूल कर ले गए थे। भला ऐसे चतुर कहीं होटलों का पक्का पता बता देते हैं। चाय के जूठे बर्तन, फलों के छिलके, झूठी तश्तरियाँ, मानो सब विद्रूप से मुँह बिचकाकर मुझसे पूछ रहे थे। कहिए महाशय, महाकवि बनने में अब कितनी देर?